हाई हेलो दोस्तों वेलकम बैक टू माई चानल मेरा नाम है अधित्यों और जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं आज हम ये वाला हॉन बुल का वालेट देखने वाले हैं जो कि जेन्वेन लेदर का आता है वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंट तक देखना बॉक्सिंग से शुरुवात कर लेते हैं आमेजन से मंगवाया है 511 रुपीस का पड़ा है यही सेम रेंज का इसका प्राइस चलता रहता है जादा उपर नीचे नहीं होता यह एक टॉप सेलिंग प्रॉडक्ट है 3000 से जादा इसकी रेटिंग थी रिव्यूस भी बहुत ज से इसका डबा खोल देता हूँ बहुत बढ़िया पैकेचिंग में आता है अभी कुछ दिन पहले हमने और एक हॉन्बुल का वॉलेट अन्बॉक्स किया है वो भी बहुत जादा बढ़िया है बट उससे जादा बढ़िया और स्टाइलिश मुझे यह लगा फाला की क्वाल जन्वेन लेदर गैरेंटेड रियल लेदर के वॉलेट से दोस्तों बहुत ही जादा लॉंग चलते हैं लॉंग लाइफ चलते हैं बॉक्स में और कुछ भी नहीं है दोस्तों फटा-फट से मैं इसको खोल देता हूँ बढ़िया सी पैकेजिंग में आता है बटर पेपर ज शाइनिंग लेदर है इसका फिनिशिंग बहुत जादा कमाल लग रही है एकड़म स्मूद लेदर है और बहुत जादा बढ़िया तरीके से लगाया है दोस्तों और इसमें RFID का आपको प्रोटेक्शन भी मिल जाता है जो सिक्योरिटी परपस के लिए बहुत जादा यह एकड़म परफेक्ट कह सकता हूँ मैं इसको फर्स इंप्रेशन में तो बहुत गजब लग रहा है दोस्तों आप देख लो चलो मैं इसको खोल के बता देता हूँ आप लोगों को ताकि आपको एकड़म परफेक्ट वे में अंदाजा लग जाए देखो यहां पे को दो क्रेडिट डेविट कार्ड सामने रखने की जगह दी गई है जो बहुत ही बढ़िया फिनिशिंग के साथ अच्छे से अराम से रख सकते हो आप कोई भी कार्ड और उसके पीछे भी आपको एक कार्ड या कुछ भी छोटा मोटा समान रखने की जगह मिल जाती है तो राइट साइड पर आपके तीन डेविट क्रेडिट कार्ड आ जाएंगे और सबसे अच्छी बात हो यह इसके अंदर कॉइन पॉकिट भी दिया गया है कॉइन पॉकिट बहुत जादा वाइड है इसमें चोटा मोटा समान मेमरी कार्ड पें ड्राइफ वगेरा अराम से रख सकते हो यह एक हेडिन पॉकिट जैसा ही काम करेगा तो यह रहा राइट साइड इसका और देखो यहां पर लॉक भी है वो लॉक हो जाता है वो चैसे पुश बटन होता है न वैसा और लेफ साइड पर मैं बात करूँ तो स्लाइडिंग वाला विंडो दिया गया है जह यह देखो यहां पर लेफ साइड पर भी आपको सीकरेट कंपार्टमेंट देखने को मिल जाता है इस कंपार्टमेंट को सीकरेट क्यों कहते है मुझे नहीं पता पर यही कहते है तो मैं भी यही कह रहा हूं है ना दोस्तों बड़ी और फेंटास्टिक वॉलेट अखिर में मेंस के पास बहुत कम ऐसे सेरील्स होती है तो यह भी एक ऐसे सेरील्स में आता बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट और सामने देखो आपको चेंड मिल जाती है जो कि शायद से स्टेंडलेस टील की I'm not sure कहीं पर भी मेंशन नहीं किया गया है उसके बारे में हम बात करेंगे यह मैं आपको बता दू कि उसके अंदर भी आपको जगा मिल जाती है अच्छी खासी पूर्य आप वहां पर भी कुछ समान रख सकते हो जो भी आप रखना चाहो अकेले लोते वॉलेट में इतने सारे फीच कमपर्टमेंट में आ जाते हैं कैश कमपार्टमेंट जिसके अंदर पूरी फैबरिक की लाइनिंग दी गई है जो की बहुत जाधा शाइनी फैबरिक और बहुत अच्छा लुक दे रहा है दोस्तों वॉलेट मेंग्स की पहचान होती है दोस्तों ऑल ओवर सकी बहुत ज्यादा बढ़िया है मुझे बहुत पसंद आया दोस्तो इस वालेट की stitching, finishing, designing बहुत ज्यादा बढ़िया करी गई है बहुत सोच समझके इसको design किया गया है इसको देखके पता चलता चोटा सा वालेट बहुत सारे features के साथ loaded है अब ये देख सकते हो ये turn जो थोड़ है बहुत impressive quality है बहुत अच्छा leather use किया गया इसमें top grain quality का leather use किया गया है दोस्तो five plus RFID protection के साथ आता है दोस्तो यह wallet के करें दोस्तों दोस्तों यह वालेड बहुती ज़़यार वर्थ और value for money deal लगा मुझे इसका डियूल शेट बहुत जादा पसंद आया इससे चार से पांच कलर आते हैं मैं सबका बाइंग लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगा आप चेक आउट करके अपनी पसंद से ले सकते हो और भी दूसरे हॉन बुल के आते हैं वालेट में उनका भी लिंक डि करने की कोशिश करूंगा दोस्तों वीडियो पसंद आया तो प्लीज इसे लाइक बटन दे दीजे बहुत जादा मेहनत लगती है वीडियो बनाने में और जितना शेर कर सकते हो इस वीडियो को उतना शेर कर दो चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो पूरान